आप जिस एमएलए की सीट के लिए लड़ रहे हैं वो डेस्टिनेशन नहीं है, वो एक रास्ता है मंत्रालय में जाने का और मंत्रालय एक रास्ता है गवर्नेंस में अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने का। हमें पॉलिटिकली डिस्टर्बेंस की वजह से बहुत पीछे रहना पड़ा
भी उस तरफ
हम
है। साहब को जब सवाल पूछा जाएगा कि ये काम इतनी देर से नहीं हो रहा है, तो उस पोजीशन में उस डिपार्टमेंट के सेक्रेटरीज को, कमिश्नर्स को जवाब देना पड़ेगा कि ऐसे कैंडिडेट्स को उतारा जाए कि जंग नहीं लगे कि जंग लड़ रही है और लोग एक्साइटेड हैं, इलेक्शन की बात ही हो रही है।
जी।
जय माता दी राजा भैया, जय माता रवीश।
जमा सर।
दिन ब दिन इलेक्शन पास आती जा रही है और नई नई चीज़ें सामने आ रही हैं। आज सुबह मॉर्निंग में जब हमने देखा कि बीजेपी की तरफ से कुछ आएगा तो पता लगा कि शाम आते आते हमारे अमित शाह जी ने एक क्वेश्चन डाल दिया नेशनल पार्टी के सामने, ठीक है।
जी, ट्वीट के द्वारा।
और हमारे राहुल गांधी जी अब इसका क्या जवाब देंगे ये देखना है।
जी जी।
और ये जो हम कह रहे हैं सत्संग में राजा भैया रवि जी, हमारे राहुल गांधी, हमारे अमित शाह जी, हमारे अब्दुल्ला साहब, यही सच है,
बिल्कुल
बिल्कुल जी, बिल्कुल सर।
सारे हमारे ही हैं। हमारे अल्ताफ बुखारी साहब जम्मू में ये भी हमारे ही हैं, जो हमारे दूसरे लोग हैं वो भी हमारे ही हैं।
जी जी।
हम बोलेंगे हमारे इंजीनियर रशीद साहब भी हमारे ही हैं, क्योंकि ये सब लोग जो हैं मिलके आम लोगों के लिए अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर रहे हैं।
बिल्कुल।
It's not easy. हम अपने दफ्तरों में जाते हैं, हमें लगता है सब लोगों को, जो भी मेरा सत्संग देखते हैं, कोई अफसर होगा, कोई डॉक्टर होगा, कोई टीचर होगा, कोई इंजीनियर होगा, कोई शॉपकीपर होगा, सब आम लोग हैं हम लोग। तो वो सुबह दुकान खोलना, शाम खोलना, भी ब्रेक ढूंढते हैं। देखिए ये वो लोग होते हैं जो because of their choice, because of their hobby. अब जैसे राहुल गांधी जी ने तीन हज़ार चार हज़ार किलोमीटर पैदल चला रास्ता, मोदी जी ने दूसरी तरफ मतलब मतलब इन थाउजेंड्स रैलीज आज तक कर दी। एक एक साल में कई बार एक ऐसा नंबर आता है सामने जिसके अगर हम देखेंगे तो हम डर जाएंगे, इतना ही ट्रैवल कैसे करेगा कोई इंसान, खाना कब खाएगा, सोएगा कब, उठेगा कब।
बिल्कुल।
सुबह कॉन्स्टिट्यूंसी में जो लोग MLA's हैं, जो एम पीज़ हैं, पाँच बजे, छः बजे, रात को दस बजे कोई फ़ोन आ जाता है, सर ये प्रॉब्लम होगी।
ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वो सर्विस देते हैं।
तभी हमने कहा ये सारे हमारे लोग हैं। अब ये हमने देखना है, हमारा सत्संग का जो एम एंड ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा मकसद था, हम आम लोगों की तरह चर्चा करें और बड़ी सिंपल तरीके से चीज़ों में कम्युनिकेट करें। हमें खुशी हो रही है कि हमारे सत्संग को आ, लोग देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। और मैं देख रहा हूँ कि मेरी मन को बड़ी सेटिस्फेक्शन हो रही है कि जो भी चीज़ें हम सब ने आपस में करना शुरू की थी कई सालों से, अब हम वो कम्युनिकेट करते हैं। अब जैसे आज हम आज सत्संग में डिस्कस करेंगे, बात करेंगे कि MLA's के लिए क्या क्या स्कोप है, जहां MLA's जो हैं बनने के बाद जनता के लिए पब्लिकली काम कर रहे थे। तो मैं इसके लिए देख रहा था, क्योंकि हम लोग कोई पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट तो है नहीं कि हमें उसके क्वेश्चन आंसर या जवाब देने हैं। मोटे मोटे तौर पे जो भी कोई एमएलए बनेगा Jammu Kashmir UT में, एक तो उसके पास प्रीवियस अगर हम बात करें जो 2019 की टाइम के बात करें तो तीन करोड़ रुपया एक एमएलए के पास कॉन्स्टिट्यूएंसी को डेवलप करने का फंड था, जिसको उन्होंने इस्तेमाल करना होता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में। मकसद मतलब ये हुआ कि जैसे अगर कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है जम्मू ईस्ट, तो जो जो ईस्ट के एमएलए साहब होंगे उनके पास तीन करोड़ रुपए की एक ग्रांट होगी, कॉन्स्टिट्यूएंसी डेवलपमेंट फंड होगा, जिस तीन करोड़ को वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों के डेवलपमेंट के लिए, बेटरमेंट के लिए खर्च कर सकते हैं। उसके लिए उनको ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है, किसी भी सिचुएशन में वो उस पैसे को अपने हिसाब से इमीडिएट खर्च कर सकते हैं।
खर्च करते हैं।
उसके अलावा वो एक ब्रिज का काम करेंगे बिटवीन गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड पब्लिक।
और पब्लिक
उसके अलावा जब मैं देख रहा हूँ तो कोई बहुत ज़्यादा, जिससे हम कहते हैं ना उम्मीदें करना कि एक एग्जीक्यूटिव पोस्ट पे, एक ऑफिस में, कि आज के MLA's जो होंगे उनके पास बहुत लिमिटेड स्कोप है अपने लोगों के लिए काम करने का, कि वो डायरेक्ट कुछ नहीं कर सकते हैं। देयर इज़ अ प्रोसेस, जिस प्रोसेस को उनको फॉलो करना है। अगर किसी की नौकरी लगनी है तो वो प्रॉपर नोटिफिकेशन होगा, उसके जो तरीके होंगे, जैसे क्वालिफिकेशन चाहिए, जैसे इंटरव्यूज़ होंगे, वो सारे उनको फॉलो करने होंगे। तो कोई जैसे हम पब्लिक को ये कह रहे हैं कि जो मैनिफेस्टोज आए हैं वो MLA's की मेजॉरिटी आने के बाद, उनकी सरकार बनने के बाद वो पावर्स उस पार्टी को मिलेंगी जिसके पास ज़्यादा मेजॉरिटी में MLA's होंगे, जो गवर्नमेंट फॉर्म करेगी।
बिल्कुल।
गवर्नमेंट में जब मंत्री बनेंगे, चीफ मिनिस्टर बनेंगे, उनकी पावर्स के अकॉर्डिंगली ये MLA's काम करेंगे, ये अपने मंत्री को बताएंगे कि मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी के लोग क्या चाहते हैं, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में क्या प्रॉब्लम है, पब्लिक में क्या ग्रीवियंस है, आपकी पॉलिसी में क्या कमी है। तो मोर ऑफ मैं ये बोलूँगा कि काफ़ी हद तक वो हमारे वाला ही काम करेंगे कि अवेयरनेस क्रिएट करना, बताना, मिलना मिलाना।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, जैसे हम ये सोचते हैं कि एमएलए साहब के पास जाएंगे, किसी को कोई प्रॉब्लम होगी, वो किसी ऑफिसर को फ़ोन करेगा। डेफिनेटली ऑफिसर को उनकी इज्जत करनी है, बिकॉज पब्लिक के रिप्रेजेंटेटिव है। लेकिन ऐसे हम कहें कि कॉन्स्टिट्यूएंसी उनके पास कोई ऐसी पावर दे देगी जिसकी वजह से वो ऑफिसर को बुला पाएंगे, वो किसी कंसर्न मंत्री को असेंबली में बोल सकते हैं, क्वेश्चन डाल सकते हैं कि ये काम इस डिपार्टमेंट में गलत हो रहा है, आप इसके ऊपर मंत्री से सवाल पूछिए, मंत्री को वहाँ जवाब देना पड़ेगा। और मंत्री के जब हैं तो मंत्री को जवाब देना पड़ेगा, कमिश्नर साहब को, मंत्री को जवाब देना पड़ेगा। तो एक साइकिल है। बट डायरेक्ट अगर हम कहें कि एमएलए के पास इतनी ताकत है कि वो कोई डीओ लिख देगा कहीं पे, तो वो एक जनता को हम ये बोलेंगे भ्रमित करने वाली बात हुई। जनता जब एमएलए चुन रही है, फिर उस एमएलए में से जो मंत्री बनेंगे, मंत्री बनने के बाद उनके पास वो पावर आ जाएगी जिस पावर से वो गवर्नेंस में डायरेक्ट इंटरफेयर कर सकते हैं, अफसरों से बात कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
नहीं तो जो हमारी अफसरशाही है वो इंडिपेंडेंट है, वो अपने काम करेगी, अपने सिस्टम चलाएगी और काम होता रहेगा। तो जो अब इलेक्शन का दौर आ गया तो इसमें ये बात करना ज़रूरी थी और इसको बेशक शॉर्ट करके हम लोग पब्लिक के डोमेन में भी लाएंगे। मैं शेयर कर दूंगा जो यहाँ पे एमएलए की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। मोटे के तौर पे पब्लिक ग्रीवेंस करना, कम्युनिटी से एंगेज करना, फिर एग्जीक्यूटिव ओवरसाइट की जो डेवलपमेंट काम हो रहे है उसको ओवरसाइट करना, मतलब दूर से देखना, क्योंकि हम डायरेक्टली किसी चीफ इंजीनियर को बुला के नहीं कह पाएंगे कि आप ऐसे करो, वो उसको कमिश्नर सेक्रेटरी कह सकते हैं या उस डिपार्टमेंट का पीडब्ल्यूडी का मंत्री कह सकता है। हम मंत्री से बात हम असेंबली में कर सकते हैं, एमएलए साहब पूछ सकते हैं और उनको वो जवाब देना पड़ेगा।
करवा सकते हैं। जी जी।
ये है पूछने पछाने का ज़्यादा काम है। बाकी जो कल्चरल एडवोकेसी की बात आ रही है तो मोर ऑफ that time हम ये मानेंगे कि एमएलए साहब के पास एक तीन करोड़ रुपया होगा जिसको वो अपने हिसाब से खर्च पाएंगे और वो बढ़ भी सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि नई जो सरकार आएगी वो कितना एलोकेशन देगी। इसके अलावा जो चीज़ें हैं उनके पर्सनल चीज़ों के लिए उनको बेनिफिट मिलेगा, शायद MLA's को पेंशन मिलती थी, अब आगे वो मिलेगी नहीं मिलेगी, सैलरी कितनी मिलेगी वो अलग है, बट पब्लिक के लिए उनके लिए काम करने का तरीका है कि वो असेंबली में बैठेंगे और मंत्री जो उनके डिपार्टमेंट्स के होंगे उनको वो सवाल पूछेंगे कि भाई साहब एजुकेशन में ये कमी आ रही है, आप क्या कर रहे हैं, मेरे जो कॉन्स्टिट्यूंसी में स्कूल है उसमें ये इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में जो ये हॉस्पिटल है उसमें ये इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में जो सड़कें हैं, he can only communicate and ask questions, but वो ऑर्डर पास नहीं कर पाएंगे।
मिलेगी। खुद नहीं कर पाएंगे,
वो तो सच है। अब जब जब कोई इलेक्शन में खड़ा हो रहा है, एम्बिशियस हो जाएगा कि मैं दुनिया बदल दूंगा, जब वो एक मेजॉरिटी क्रिएट कर पाएंगे और लोग उनको चुन चुनेंगे तो जाके वो गवर्नमेंट में आएंगे और फिर उसके बाद कानून में चेंजेस ला के, पॉलिसी चेंजेस ला के वो कुछ बड़े लेवल पे चेंज ला सकते हैं।
वो नहीं होगा।
तो जो आज सवाल पूछे हैं अमित शाह जी ने,
इसमें इसमें दो एडिशन हो रहे हैं, दो एडिशन हो रहे हैं। एक तो जैसे लॉ एंड ऑर्डर है, लॉ एंड ऑर्डर भी डायरेक्ट एलजी के पास रहेगा, तो जो हाउस रहेगा, जो असेंबली रहेगी, उसका कम इख्तियार रहेगा पुलिस के ऊपर।
इस पे डिपार्टमेंट्स के ऊपर।
दूसरा इन पुलिस पुलिस की बात कर रहा हूँ मैं, लॉ एंड ऑर्डर की ये हाथ में तो ओवरऑल जो हम मानेंगे कि असेंबली का ही कम कंट्रोल रहेगा पुलिस पे, लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर।
क्योंकि ट्रांसफर्स भी बड़े ज़्यादा इनके हाथ में नहीं होंगे,
उसके अलावा जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज है, जो चीफ सेक्रेटरी जो चीफ सेक्रेटरी
जिन्होंने चीफ सेक्रेटरी एंड
हाँ जी।
जो, जो सेक्रेटरीज है वो डायरेक्टली एलजी ही उनका सब कुछ करेंगे, फाइनेंस फाइनेंसेस भी एलजी साहब के पास, तो हाउस का भी पावर उनके ऊपर नहीं रहेगा।
सेक्रेटरीज,
ये दो चीज़ें इसमें।
तो ये मैंने तभी कहा ना सत्संग में सत्य संग, हम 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 सोच रहे हैं एमएलए साहब बन जाएंगे फिर वो मंत्री बन जाएंगे।
जी
सच ही है कि डेमोक्रेसी के अंदर जैसे जैसे समय बीतता गया स्कोप ऑफ डायरेक्ट गवर्नेंस कम होता गया और जो पास्ट प्रैक्टिसेस आप देख रहे हैं और कम होंगी, अकाउंटेबिलिटीज और बढ़ेंगी, एमएलए साहब की भी बढ़ेगी, मंत्री की भी बढ़ेगी। हाँ, आज की डेट में अगर कोई मैनिपुलेट कर पा रहा है अपनी अकाउंटेबिलिटीज तो वो अफसर बैठे हैं जो ऊपर, उनके ऊपर भी प्रोसेस है, लेकिन वो बड़े ज़्यादा हमने देखा है कि ग्राउंड में जिसमें सच बोलना है कि बहुत ज़्यादा उसमें अकाउंटेबिलिटीज के ध्यान नहीं है कि फाइल कितने कितने महीने लटकी रहती है।
बिल्कुल।
तो MLA's के आने के बाद ये होगा कि जो लंबी फाइलें होंगी असेंबली में वो सवाल पूछा जा सकता है, और असेंबली क्योंकि पावरफुल है, गवर्नमेंट में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उसको बहुत ताकत दी गई है, वहाँ पे मंत्री साहब बैठे होंगे और मंत्री साहब को जब सवाल पूछा जाएगा कि ये काम इतनी देर से नहीं हो रहा है, तो उस पोजीशन में उस डिपार्टमेंट के सेक्रेटरीज को, कमिश्नर्स को जवाब देना पड़ेगा।
और उससे
और वहाँ से पावर एमएलए साहब की जो दिखेगी, लेकिन रिलीफ इमीडिएटली देना उनके हाथ में नहीं होगा।
उनके हाथ में नहीं, बिल्कुल।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जनता को बताना और हमारे सत्संगियों को बताना। अब जो अमित शाह जी ने सवाल पूछे हैं, ये national party versus national party हो रहा है with the coordination with the regional parties.
बिल्कुल। जी।
लेकिन राजा भैया और रवीश, ये बड़े दुख की बात है कि हमारी रीजनल पार्टीज़ का जो विजन है
हम्म।
वो इतना मायोपिक नहीं होना चाहिए था, वो भी एक ब्रॉडर विजन होना चाहिए था कि एक एक चेंज जब सिस्टम में आ चुका था, मैं बार बार इसमें बात कर रहा हूँ, फिर भी कहा जा रहा है हम आवाम के बारे में बात कर रहे हैं, तो क्या एक कंट्रोवर्सी को दोबारा स्टार्ट करना, जो चीज़ सेटल हो चुकी है, ब्लड शेड कम हो चुका है, ये कोई बड़ी पॉजिटिव बात थी। और अब सुनने में ही आ रहा है कि बीजेपी भी जो है अपनी टिकट्स को लेके, सुनने में क्या आ रहा है, सच है कि वो बड़ा इमीडिएट प्रॉम्प्ट डिसीजन नहीं ले पा रही है, क्योंकि एम्बिशियस हो चुके हैं लोग एमएलए बनने के लिए। तभी मैंने कहा कि ये थोड़ी इनसाइट मैं दूंगा और सबको पता होना चाहिए, पता तो सबको ही होता है, लेकिन और वोकली बताना चाहिए कि आप जिस एमएलए की सीट के लिए लड़ रहे हैं वो डेस्टिनेशन नहीं है, वो एक रास्ता है मंत्रालय में जाने का, और मंत्रालय एक रास्ता है गवर्नेंस में अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने का।
मंत्रालय
तो बीजेपी को भी मुझे लगता है अब ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए और जितनी जल्दी हो सके अपना मैनिफेस्टो, अपनी इनसाइट और अपने कैंडिडेट्स के नाम दे देने चाहिए, ताकि जनता को काफ़ी टाइम मिले डिसीजन लेने का कि उसने किसकी पॉलिसी पसंद करनी है Jammu Kashmir की डेवलपमेंट के लिए, किसके मैनिफेस्टो को पसंद करना है और किन चेहरों को उन्होंने चुनना है।
देना चाहिए।
तो इन सबके बीच में हम लोग फिर दोबारा बैठेंगे। जैसे बीजेपी का मैनिफेस्टो आ जाता है, अपनी पार्टी ने दे दिया, कांग्रेस का भी हमें देखना है कि पड़ेगा कि कांग्रेस क्या कमिट करती है अपने Jammu Kashmir के कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनता है या कोई कांग्रेस अपना इंडिविजुअल मैनिफेस्टो लेके आती है।
ये इस चीज़ पे कांग्रेस थोड़ी फंसी हुई है। इसका जो आज हमें दिखा भी, जो अमित शाह जी ने सवाल पूछे हैं दस, वो बिल्कुल इसी चीज़ को टारगेट है कि आप अपना मैनिफेस्टो क्या बनाएंगे।
देखिए, एनसी ने, पीडीपी ने, अपनी पार्टी ने देखना Jammu Kashmir की नब्बे सीटें, कांग्रेस ने और बीजेपी ने देखना है नेशनल कंसेंसस।
हम्म, कांग्रेस ने पूरा भारतवर्ष, जी, पूरा भारतवर्ष देखना।
तो बड़ा सेंसिटिव माहौल है। हम राहुल जी को भी उतना ही प्यार करते हैं जितने हम मोदी जी को और अमित शाह जी को और बीजेपी को करते हैं, जितना हम अपनी पार्टी को करते हैं और जितना हम लोग प्यार करते हैं, बिकॉज जिसको जनता प्यार करती है उसको हम भी करते हैं। हमारा काम है जनता के बीच में फैक्ट्स लाना, ताकि जनता समझ पाए। कल को कोई एमएलए जिताने के बाद ये नहीं बोले सब नौकरी लो उड़ो,
वो है ही नहीं
तो हम ये बताएंगे कि बहन जी, भाई साहब, नौकरी लगाने का काम है गवर्नमेंट का, आपके एमएलए साहब पिच कर सकते हैं, आपके एमएलए साहब असेंबली में, मंत्रालय में बात कर सकते हैं, बड़े ज़ोर शोर से बिल पास हो सकते हैं, उसके बाद वो एमएलए कुछ कर पाएंगे।
गवर्नमेंट का।
नहीं तो जैसे होता है ना कि फिर क्या करना, अगर तू ये नहीं कर सकता तो तेरे को किस लिए बनाया था। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए।
बिल्कुल।
आप उनको एमएलए बना रहे हो कि उनमें से कोई मंत्री बने, मंत्री बनने के बाद जो उनको डिपार्टमेंट मिलेगा उस डिपार्टमेंट में जो ऑलरेडी डिसीजन हो चुके होंगे इम्प्लीमेंटेशन को चेक किया जा सकता है और नौकरी दिलाई जा सकती है।
बिल्कुल।
गवर्नमेंट पॉलिसी बना सकती है नौकरी के लिए, जैसे अंशी ने कहा एक लाख जॉब्स देंगे, या बीजेपी कल आ जाएगी कोई और प्रोसेस लेके, ये इनके तरीके हैं। लेकिन अल्टीमेटली होना वही है जो गवर्नमेंट की ऑलरेडी चल रही पॉलिसीज़ हैं उसको स्ट्रीमलाइन किया जाएगा। हाँ, एक अच्छी चीज़ ये होगी कि MLA's के आने के बाद आप अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के एमएलए के पास जाके जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं, ग्रीवेंसेस हैं, आप बात कर सकते हो और उनका मॉरल ड्यूटी बनता है उस बात को राइट प्लेटफॉर्म पे लेके जाना।
आओ वो आगे ले जाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
और एक बात तो है, जब कोई गली में तहसीलदार ही होता है, हम कहते हैं सब एस एच ओ ही होता है, हम कहते हैं जी पावर है, कोई टीचर ही होता है तो नेचुरली एक रेफरेंस बन जाता है। वो एम एल ए होंगे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली होंगे, जो स्टेट को चला रही होगी, और उसके बीच में आपका मेंबर अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी का होने से आपकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जा सकता है, ज़ोर से बोला जा सकता है और काफ़ी हद तक बड़ी सी प्रॉब्लमें सॉल्व हो सकती हैं, सिस्टम स्मूथ हो सकता है।
बिल्कुल।
इस माइंडसेट से आपने बंदे चुनने हैं। और ये बीजेपी जो अभी सुनने में आ रहा है कि जल्दी लिस्ट आ जाएगी, उनको भी यही चाहिए, होना भी यही चाहिए कि ऐसे कैंडिडेट्स को उतारा जाए कि जंग नहीं लगे कि जंग लड़ रही है और लोग एक्साइटेड हैं, सिलेक्शन की बात ही हो रही है।
जी।
इसको मोर एजुकेटिव तरीके से ज़्यादा जिसको होता है समझ के साथ बढ़ना चाहिए। और ये मौका मिला है कि Jammu Kashmir के लोग जो हैं वो इसके ऊपर चर्चा करें, अपनी जिसको विजन को देखें, फ्यूचर को देखें कि कौन सी पार्टी इन सब में से ऐसी बात कर रही है जो बात प्रैक्टिकली पॉसिबल है, हो सकती है, और जिस की जिसके विजन के अंदर Jammu Kashmir के लोगों के लिए जिसको बोलते हैं ना फ्यूचरिस्टिक माइंडसेट क्लियर है और वो एक विजन लेके चल रही है और जो टेस्ट अभी नहीं हुई है, जिसने अभी अपने आप को टेस्ट नहीं करवाया है, क्योंकि जितनी बाकी सारी पार्टियां आ रही हैं उनको कभी ना कभी Jammu Kashmir के लोगों की सेवा करने का मौका मिला है, पर कुछ एक MLA's ऐसी होंगे, कुछ एक पार्टियां ऐसी होंगी जिनको भी मौका नहीं मिला है।
बिल्कुल। नहीं करवा करवाना है।
तो सबको सुनना चाहिए और जो लोग ये सेवा करने के लिए आगे आ रहे हैं उन सबका सम्मान होना चाहिए। मेरा ये कहना है आज के सत्संग में।
बिल्कुल बिल्कुल
आप क्या कहते हैं सर?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ।
तो अब मुझे ये उम्मीद है कि सुबह तक लिस्ट कह रहे हैं एक दो दिन में आ जाएगी बीजेपी की भी।
आ जाएगी।
जी जी, क्या जहाँ तक सुनने
आज़ाद लोग कुछ अभी आए हैं फील्ड में कि हम आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, इंडिपेंडेंट।
अ, ऐसी कोई ज़्यादा आवाज़ तो नहीं है, लेकिन काफ़ी लोग आ रहे हैं, लेकिन कोई ज़ोर शोर से ज़्यादा लोग आ नहीं रहे हैं।
आ रहे हैं।
बेसिकली अभी जैसे जम्मू की बात करें तो डेढ़ महीना अभी बाकी है, नोटिफिकेशन भी नहीं आया, तो जब नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद ये चीज़ें क्लियर होंगी।
तो Kashmir में भी और भी बड़ी पार्टीज है, सीपीआई भी मुझे लग रहा है एक्टिव है।
Kashmir में इंजीनियर सीपीआईएम के सीपीआईएम को जहाँ तक हमारे पास सूत्रों से समाचार पहुँचे हैं, एक सीट दी गई है कुलगाम की अलायंस में, अलायंस के अंदर।
मतलब वो इसमें एनसी कांग्रेस के साथ तो ऑलरेडी उनका हो ही गया।
जी जी जी।
तो कांग्रेस को लेके एनसी को लेके सेटलमेंट हो चुकी है सीटों को लेके, लेकिन अभी
और
अभी तक भी साठ
टाइम लगेगा, अभी दो तीन दिन और लग जाएंगे, चार दिन भी लग सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, इसको
नहीं, कुछ सूत्रों से उसके बारे में भी खबरें आई हैं कि साठ सीटों पे एनसी लड़ेगी और तीस पे कांग्रेस लड़ेगा।
सीटों पे कांग्रेस
अच्छा, कांग्रेस ने कुछ सीटें कंप्रोमाइज़ की हैं,
जी जी,
कंप्रोमाइज़ किए हैं।
वो सीटें अब देखनी पड़ेंगी Kashmir में कंप्रोमाइज़ हुई है जम्मू में।
Kashmir में ही की है, जम्मू में लार्जली कांग्रेस ही लड़ेगी, जम्मू क्षेत्र में कुछ सीटों पे एनसी भी लड़ेगी।
तो हम ये बोलेंगे दो नेशनल पार्टी है मेन जम्मू के ऊपर फोकस कर रही हैं, हम यही मान के चलें।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी
तो सत्संगियों को ये बताना ज़रूरी है कि नेशनल दोनों पार्टी हैं इन तिरतालीस सीटों पे ज़्यादा फोकस कर रही हैं जम्मू डिवीजन की।
जी, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस, जम्मू में बीजेपी वर्सेस कांग्रेस होने, स्ट्रॉन्गर कांग्रेस, क्योंकि एनसी का भी सपोर्ट है, एनसी
बिल्कुल।
देखिए
का सपोर्ट होने के कारण अलायंस है, वोट ब्रेक नहीं होगा।
अलायंस है तो वो कांग्रेस की,
अगर अगर एन बिल्कुल
देखिए हमें ना एनसी से इस फंक्शन में हमने हम नॉन पॉलिटिकल हैं, हमें देखना है कि एनसी, कांग्रेस, पीडीपी, बीजेपी या और भी जो पार्टीज़ हैं, ये सब लोग जनता की सेवा करने के लिए जनता में जा रहे हैं और जो ये कह रहे हैं वो अच्छे तरीके से हम एक्सप्लेन करें।
बीजेपी,
तो जैसे हमने एनसी का मैनिफेस्टो बताया कि उनके मैनिफेस्टो के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी थी जो शायद Kashmir के कुछ लोगों को पसंद आए, कुछ को, लेकिन बाय एंड लार्ज Jammu Kashmir की अगर बात करें तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो रिस्की हो सकती हैं Jammu Kashmir में सिक्योरिटी और पीस को लेके
बिल्कुल।
एनसी का।
एनसी के।
देखिए, मैं अगर ऐसा बोलूं कि जो एनसी की पॉलिटिक्स रही है वो हमेशा इसी तरीके की रही है, क्योंकि 2019 से पहले ऑटोनॉमी और प्री 1953, मतलब ये जनता को हमेशा दिखाते थे कि वो वक्त मिलेगा वापस। अब प्री 93, प्री 1953 जो है वो काफ़ी पुरानी मेमोरी हो गया है, यूथ कनेक्ट नहीं करता है काफ़ी इस तरीके की चीज़ें।
बिल्कुल।
2019 बिल्कुल ताज़ा मेमोरी है, तो ये प्री 2019 जो ये नारा है ये तो हमेशा एनसी का रहेगा अब।
तो जो अपनी पार्टी है उसके मैनिफेस्टो में ज़्यादा डेवलपमेंट की बात है,
बिल्कुल, जो एनसी का मैं जो अपनी पार्टी का मैनिफेस्टो है उसमें वो कहते हैं कि जो कानून निलंबित किए गए हैं और जो कानून जोड़े गए हैं 2019 के बाद, वो उनको रिविजिट करेंगे एक बार फिर से, उसको जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो उसको देखेगी,
हम्म।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि होना ये चाहिए, देखें जो ग्राउंड इश्यूज हैं कि ये जनता पौने दो करोड़ लोग जो थे ये कहीं पीछे रह गए हैं नेशनल पेस के साथ, पेस होती स्पीड के साथ।
परखेगी।
तो आने वाले समय में जब असेंबली बनेगी तो ये एक मुद्दा ज़रूर होगा कि कुशन करना है, कुछ सपोर्ट करना है इस पौने दो करोड़ लोगों को ताकि ये पेस अप कर सके। तो मुझे लगता है बीजेपी भी इसके बारे में सोच रही होगी कि हम
बिल्कुल।
बिल्कुल, अगर हम
वोटर्स को ये बताएं कि हम आपको एकदम सीधे कंपटीशन में ला रहे हैं, हम आपको थोड़ा सा क्वेश्चन करेंगे।
बिल्कुल।
आपकी सिक्योरिटी, जैसे उन्होंने पहले कहा हमें सिक्योरिटी पे तसल्ली नहीं, हम सिक्योरिटी अपने हाथ में रखते हैं ताकि हम बॉर्डर्स में इन्फिल्ट्रेशन रोक सकें और पुलिस को और क्राइम को अच्छे तरीके से हैंडल कर सकें।
बिल्कुल। हैंडल कर सकें।
उन्होंने कहा क्योंकि देखो बॉर्डर्स पे जो मसला वो इंटरनेशनल लेवल पे मसला है, हम उसको ये नहीं कह सकते हैं कि वो को, कि जे एंड के की पुलिस उसको इनसाइड कर सकती है, बट ऑन द बॉर्डर्स जो है वो देखना पड़ता है सीरियसली
बिल्कुल।
बिल्कुल।
कि पोरस बॉर्डर्स हैं, तो उन्होंने अपने हाथ में रख लिया। लेकिन उन्होंने कहा कि पब्लिक डेवलपमेंट के लिए अब आप इसको असेंबलीज को आने दो। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बीजेपी भी सोच रही होगी इसके ऊपर कि जो जनता Jammu Kashmir की है, जो यूथ है, उसके जो एस्पिरेशंस हैं, हम उसको कैसे एड्रेस कर पाएँ ताकि वो बहुत ज़्यादा वरीड ना फील करे अपने फ्यूचर को लेके।
देखिए बिल्कुल, जैसे जो बजट में भी अगर
तो शायद रिजर्वेशंस की बात कहीं आ सकती है मैनिफेस्टो में बीजेपी के, जैसे उन्होंने पहाड़ी को रिजर्व किया, जैसे उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट रिजर्वेशन सेंटर की तरफ से आए, एलजी सरकार ने दिए, लेकिन विजन तो हो सकता है बीजेपी के मैनिफेस्टो में मुझे ऐसा लगता है कि टाइम हैज़ कम कि जैसे कुछ रिजर्वेशंस जो हैं या कुछ चीज़ें देखनी पड़ेंगी जो Jammu Kashmir की जनता के अंदर एक फेयर प्रैक्टिस की जा रही है कि आपको बाहर के लोग आ जा आगे हैं, ये हो गया, तो उनको थोड़ा सा एक कुशन देना चाहिए।
बिल्कुल वो आएँगे। बिल्कुल बिल्कुल।
वैसे भी एक चीज़ है, जो लैंड का जो हमारा सिस्टम है या जो हमारे रिसोर्सेज हैं, उसके ऊपर ये रिक्वेस्ट करना, ये बात करना कोई मुझे लगता है गलत नहीं होगा।
देखिए ये बिल्कुल आपका सही मत है, लेकिन लेकिन हमको हमको दो चीज़ें हम हमको दो चीज़ों ये ये जो ये जो हमेशा ये जो बातचीत रहती है दो चीज़ों के बीच बीच की बातचीत है।
बेशक हमारा एरिया बहुत बड़ा है, बट थोड़ा सा हमारा यहाँ पे
एक है पर्सनल बेनिफिट और एक है ह्यूमैनिटी। देखिए अगर यूएस में भी कोई आदमी जाता है या बाहर के देश में जाता है, पाँच साल के बाद उसको वहाँ की नागरिकता मिल जाती है। तो एक इंसानियत की भी बात है कि आपके क्षेत्र में अगर आपके इलाके में कोई आदमी
कोई बंदा रह रहा है
बिल्कुल उसको देनी है।
वो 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 एक तरीके से उस उस इलाके का बाशिंदा ही हो जाता है।
इतने इतने अरसे से वहाँ रह रहा है तो उसको वो देना चाहिए।
लेकिन एक चीज़ समझनी है ना, एक चीज़ राजा भी है ना कि जैसे बॉम्बे है, महाराष्ट्र में, दिल्ली है, ये बहुत डेवलप्ड स्टेट्स है इकोनॉमिकली भी अदरवाइज भी।
ऑलरेडी बिल्कुल।
हमें भी उस तरफ,
हमें पॉलिटिकली डिस्टर्बेंस की वजह से बहुत पीछे रहना पड़ा,
लेकिन
हम लोग पीछे
तो
हम जिस
हैं।
हमें एकदम कंपटीशन में डाल दिया जाएगा लोकल लोगों को।
लेकिन जिस, जिस
थोड़ा सा मुझे ये लगता है कि जो लोग यहाँ के जहाँ यहाँ के स्टेट सब्जेक्ट्स हैं, जो पहले यहाँ पे रह रहे थे, वो उस तरीके से इकोनॉमिकली मेंटली इतने जल्दी रातों रात नहीं ना तेज़ हो जाएंगे कि वो कम्पीट कर पाएंगे।
टाइम देना चाहिए। प्रिपेयर्ड नहीं है।
तो थोड़ा सा उसमें क्वेश्चन की, थोड़ा नहीं अच्छे लेवल पे क्वेश्चन की ज़रूरत है। और इसके ऊपर जब ये MLA's बन जाएंगे तो इनको अपनी उस असेंबली के अंदर ये पोजीशंस में देखना चाहिए, और अगर इनको लगता है तो मैनिफेस्टो में किसी न किसी पार्टी को इसको लाना चाहिए कि हम 370 वापस लाएंगे, ये तो पॉसिबल ना हमें चाहिए
देखिए इसमें इस,
बिल्कुल।
कुछ रिजर्वेशंस जिसमें कास्ट क्रीड नहीं हो, जात पात नहीं हो, ओवरऑल ओवरऑल मतलब चाहे टेंडरिंग हो, चाहे कोई भी डेवलपमेंट का वर्क हो रहा है जो कि अब स्टेट को बनाना है, स्टेट स्टेटहुड वापस देना है, या यूटी को हमने स्टेट कन्वर्ट करना है और इसको ग्रोथ करनी है।
प्राइवेट सेक्टर की बात करें, प्राइवेट सेक्टर और
मंशा तो ये ना कि पूरा हिंदुस्तान एक जैसा ग्रो करे, पूरा भारत ग्रो करे।
बिल्कुल।
तो इस पर्टिकुलर जो हमारे पौने दो करोड़ लोग यहाँ के होंगे उनके लिए कुछ ना कुछ अभी रिक्वायर्ड है। अगर वो नहीं दिया जाएगा तो ये जो ये जो एलिमेंट ऑफ डिससेटिस्फेक्शन है बढ़ेगा और वो लॉन्ग टर्म में
पीछे
हमारे जो जिसको कॉन्स्टिट्यूशन के लिए लोगों का अपनी कंट्री से डिससेटिस्फाइड रहना, अपनी गवर्नमेंट से डिससेटिस्फाइड रहना अच्छी बात नहीं होती है। तो जो ऊपर थिंक टैंक्स बैठे हैं, जो हमारा फंक्शन देखे, हम भी तो आम लोग हैं ना, हम कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि हम लोग कर सकते हैं, हमें टाइम दिया। जैसे जैसे कहते हैं ना कि नाइनटीन एक मूवी आई थी हकीकत, उसमें दिखाया है कि चाइना के आगे हम हार रहे हैं, तो वहाँ पे एक मेजर बोलता है I need guns, I need bullets, I can fight.
हम्म हम्म।
तो मुझे लगा Jammu Kashmir की जनता भी कह रही है कि सर थोड़ा टाइम दे दो, हम अपने बिजनेसेस को, अपने सिस्टम को, कंट्रैक्टर्स अपने बैलेंस शीट्स को इंप्रूव कर लेंगे।
थोड़ा सा
अगर आप हमें कम्पीट ही नहीं करने देंगे, अगर कोई कोई हमें लोकल जो, जो Jammu Kashmir की गवर्नमेंट की जॉब्स हैं, अगर आप हमें थोड़ा सा उसमें कुशन ही नहीं देंगे तो हम लोग नहीं कर पाएंगे, बिकॉज इतनी जल्दी कॉम्पिटिटिव होना ईजी नहीं होता।
कैसे होगा?
तो मुझे लगता है सत्संग में हमने जो आज ये डिस्कशन किया है, वी वांट कि ये मसले पब्लिक में जाएं, पब्लिक ये पार्टियों को पहुंचाए और पार्टियां इसको मैनिफेस्टो में डालें ताकि बाय एंड लार्ज पब्लिक का बेनिफिट हो, हमारा भारत और स्ट्रांग हो और Jammu Kashmir उसको स्ट्रांग बनाने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करे।
नहीं है। और बेनिफिट हो। बिल्कुल जी बिल्कुल।
तो मुझे लगता है आज के सत्संग को विराम देते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट सत्संग में।
बिल्कुल।
जय माता दी।
ठीक है जी, जय माता।